नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्व चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है प्यारे दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में संख्या पद्धत की परिभ्यासा के बारे में पढ़ेंगे संख्या पद्धतियों की परिभ्यासा क्या होती है तो आज हम लोग इस व धतियों की परिभ्यासा में पहले पढ़ेंगे की प्राक्तिक संख्यां क्या होती है जिनको हम नेचरूल नंबर कहते हैं तो प्राक्तिक संख्या की परिभ्यासा क्या होगी वे संख्यां जिनके द्वारा किसी वस्त की गड़ना की जाती है तो उन्हें प्राक्तिक संख्यां क होती है और सबसे बड़ी प्राक्ति संख्या अनंत होती है पूर्ड संख्याएं जिनें अंग्रेजी में होल नंबर्स काते हैं प्राक्ति संख्या देने पर प्राप्त होने वाली संख्याओं को पूर्ड संख्या काते हैं जैसे जीरो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ न कि 12 11 यह सभी संख्याओं को हम पूर्चा क्याते हैं तो इस तरह से आपको मालूम होगा कि जब हम प्राक्टिक संख्याओं मति 0 को और गैड कर देंगे तो हो जाएगी पूर्च्या तो पूर्चा अगर Around पूचा जाए कि सबसे चोटी पूर संख्या क्या है तो सबसे चोटी पूर संख्या जीरो होती है और सबसे बड़ी संख्या पूर संख्या में समसंख्या हैं समसंख्याओं को इवे नंबर तो इसकी परिव्यासा क्या होगी जो प्राक्तिक संख्या हैं दो से विभाज होती हैं उन्हें संख्या है जैसे जैसे दो चार चार आठ बारा सोलर चववीस चारसो चववाले 256 इत्याद एसब समसंख्या हैं समसंख्याओं के परिव्यास आप इस तरह भी कह सकते दो से बहें कोई भी संख्याओं तो उसका इक्याई کے आँक का 2 총 6 8 हो तो आप कहेंगी को समसंख्या है चाहिए आप इस तरह से याद करें कि जब किसी संख्या में हम से बाग देते हैं वे वुशंख्या हैं इनको इंगलेश में 8 नमबर्स कहते हैं तो इसकी परभ्यासा क्या होगी जो प्राक्तिक संख्या हैं दो से विभ्याज जिन्ना हो तो उन्हें विश्व शंख्या कहते हैं जैसे एक तीन पांच साथ नव यार तेरा पंदरा सतरा उनाईस तेस पचीस सताइस यह सब क्या हैं यह सब विश्व शंख्या हैं आप इस तरह भी कह स करते हैं कि जिनकाई क्या एक तीन पांच साथ नव हो तो आप बताएं कहेंगे कि यह प्राक्तिक संख्याएं जो की विष्णम शंक्षाइन to प्राइम नंबर्स जो प्राक्तिक शंक्षाइन एक या सोयंक के अतरिक्ती किसी अन्य संक्षा से विधाजित नहों, उन्हें प्राइम नंबर्स या अभाज संक्षाइं कहते हैं, जैसे 2, 3, 5, 7, 99, 83, 97 इन संक्षाओं को आप केवल, या तो एक से भाग दे सकते हैं, एक से भाग इसमें जाएगा, और या तो सोयंग से भाग जाएगा, तो इस तरह से आप इसको ये तरह भी कर सकते हैं, कि वे संख्या हैं, जिनका केवल मैक्स्वियम दो ही गुडन खंड हो, उसको हम कहते हैं, प्राइम नंबर या अभाज संख्या ह तो योगिक संख्याएं जिनको कहते हैं composite number वे प्राक्तिक संख्याएं जो एक या अन्य किसी संख्या से विभ्याज हों तो उन्हें योगिक संख्याएं कहते हैं जैसे 4, 8, 16 इत्याद तो आप composite number किसको कहेंगे आप इस तरह भी कह सकते हैं कि जिनके 2 से जादा गुड़न खंड होते हैं उन संख्याओं को हों उन प्राक्तिक संख्याओं को composite number कहते हैं इस तरह से आपको परिभ्यासा याद हो जाएगी कि वे प्राक्तिक संख्याओं जो एक या अन्य किसी संख्या से विभ्याज हों तो यह उगलिक संख्याएं कहते हैं पोडांग संख्याएं इनको इंगलिस में इंटीजर कहते हैं पोडांग संख्याओं को इंगलिस में इंटीजर कहते हैं समस्त धनात्मक और रिडात्मक पोड संख्याओं के समोग को पोडांग संख्या कहते हैं इसकी परव्यासर हो जाएग दो, तीन, चार, बहुत सारी संख्याइं, जिनको हम कहते हैं रेशनल नंबर्स, परिमे संख्याइं ये संख्याइं हैं, जिनको आप भिन्न के रूप में देखते हैं, तो आपको इस तरह से इनकी परिवासा याद कर सकते हैं, कि वह लगुत्तम बेन्न जिसके आंग तता हर पोड़ांग संख्याइं हो, किन्तो हर सून्य नहों, तो इसको हम परिमे संख्याइं कहते हैं, आप इसको इस तरह भी याद कर सकते हैं, कि वह संख्याइं जो पी बटे क्यू की रूप में लिखी जाए, किन्तो क्यू का मान जीरो नहों, तो इसको हम कहते हैं परिमे संख् जैसे एक वट्टे दो, तीन वट्टे एक, एक वट्टे चार, तीन वट्टे दस, कुछ भी संख्याय हों, अगर इस ही में रिड्यात्मक लगा होगा, तो इसको कहें कि यह रिड्यात्मक पर्मिय संख्या है, आपर्मिय संख्याये, इन्हे हम इंगलिस में irrational numbers कहते हैं, आपर प्राक्रतिक संख्या का वर्गमूल लेक्यालने पर पूर्ण संख्या प्राप्त नहीं होता है, तो उसे आपर्मे संख्या कहते हैं, जैसे काड़ी में 2, काड़ी में 3, काड़ी में 29, काड़ी में 30, एक बटा काड़ी में 2, पाई ये सभी संख्याएं आपर्मे संख्याएं ह इस तरह से इनको हम अपर्मे संख्या कहते हैं, अपर्मे संख्याएं वो होती हैं, जिन संख्याओं का वर्गमूर फूर संख्या ना प्राप्त हो, तो उसको हम कहते हैं, वास्तिविक संख्याओं, जिने इंगलिस में रियल नंबर्स कहते हैं, तो वास्तिविक संख्याओं क समु को वास्तिक संख्याएं कहते हैं जैसे जीरू, एक, दो, तीन, एक बटे चार, तीन बटे चार, सब बटे पांच, माइनिस तीन बटे चार, माइनिस पांच बटे चार, काड़ी में दो, दो धन काड़ी में तीन, काड़ी में तीन, धन काड़ी में पांच, इत्याद इन सभी संख्याओं को हम आपर्मे संख्याओं और पर्मे संख्याओं का जो समु होता है, उसको हम वास्तिक संख्याओं कहते हैं, तो इस तरह से वास्तिक संख्याओं की परव्यासा आपको कह सकते हैं कि जैसे प्राक्तिक संख्या, पोड़ संख्या, पोड़ांग, इसके बाद पर्मे, आपर्मे, जितनी भी संख्या होती हैं, जब सब को एक साथ मिला देते हैं, तब उसको हम कहते हैं, कि यह वास्तिक संख्या हैं, प्राक्तिक संख्याओं के योग के नियम, प्रा धन 5, धन 6, धन 7, धन 8, धन 9, धन 10, धन 11, धन 12, धन 13, धन 14, धन 15, धन 16, आज संख्याओं को अगर आपको जोड़ने के लिए कह दिये जाए, तो इन संख्याओं को आप कैसे जोड़ेंगे, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको ये फार्मूला याद रहे हैं, आप द हुचल साथ से याद रहे कि यहन कोष्टक में यह पलस वटते दों जहां पर यहां अंतिम संक्या हैं आप इस से कोई भी संक्या दी रहे कि आप उनका योग कर सकते हैं जैसे अगर आपको आपको अभ़ीयाद करना है यह कि एक से लेकर के 玩 तक सभी संख्याओं का योग बड़ी सरल डंग से लिख सकते हैं तो कितना हो जाएगा आप लिख देंगे कि 16 कोष्टक में 16 धन एक और कुल के बटे दो देखिए दो अटे 16 हो गया आगया ये 8 गुड़े 17 सतर आठे कितना हो जाएगा आठ सते 56 आठे के 85 13 इस तरह से इतने एक से 16 संख्याओं का योग 136 हो जाएगा असा करते कि आपको समझ में आगया तार सम संख्याओं का योग करने के लिए आपको यह याद रहना चाहिए कि एन कोष्टक में एन धन दो बटे चार जहां पर एन दो धन चार धन छहां धन आट धन dhस धन बारे धन चवहद्र धन शोल धन अथारव धन भीस धन बाएस धन चवबेस धन शाबिस इस तरह से सम संख्याओं हैं इन सभी सब संख्याओं का योग करना है तो आप कैसे वो योग करेंगी इसका तो इसके लिए देखिए आपको यह याद रहना चाहिए देखें यहाँ पर यन यहाँ पर देखिए यन अंतिम संख्या है तो आपको देखना है कि यन अंतिम संख्या तो यह अंतिम संक्या कितना है 26 तो आप इसको लिख देंगे 26 कोश्टक में 26 धन 2 और कुल के बटे 4 तो आप देखिए इसको इस तरह कार भी सकते हैं दो सकार देंगे तो उपर 13 आगया तो आप देरह बटे 2 और नीचे 26 और दो को जोड़ेंगे 28 आजाएगा अब आपको इसको कार देंगे तो आजाएगा 13 गुड़े 14 अब 13 में 14 का गुड़ा कर देंगे तो जाएगा 13 गुड़ा 52, 52 का दो हो जाएगा और 13 के 13, 13, 5, 18 इस तरह से लेकर के 26 तक सभी समसंख्याओं का योग हो जाएगा एक सो इसी तरह से यदि आपको विशम संख्याओं का योग याद करना होगा तो आप क्या करेंगे इसके लिए आपको फार्मुलों याद रहना चाहिए कि एन पलस वन बटे दो का स्कॉयर इसी तरह से जैसे आपको दे दिये जाए कि एक धन तीन धन पाँच धन साथ धन नाव धन ग्यार धन तेर धन सतर धन उनएस धन एकईस धन थेस धन पचीस धन सताइस धन उनतिस धन एकतिस धन तैस धन तैस धन पाइतिस धन पाइतिस धन साइतिस आपको किसी भी कितनी भी संख्या हो उसका आपको साइंतिस तक सभी विशम संख्याओं का योग आपको जयात करना है तो आपको इस फार्मुले का प्रियोग करना है कि एन पलस वन बटे दू घाते कर देगे दू अब इसके बाद जहांपर एन प्राक्टिक संख्या तो देख रहे हैं यहाँ पर यहन प्राक्तिक संख्या और यह कौन सी संख्या यह अंतिम संख्या है तो देख रहे हैं यहन साइटिस है तो इस तरह से अब आप फार्मुलेर में इसको टक देगे तो आपको मालू हो जाएगा तो देख रहे हैं साइटिस अप लिख देगे कि साइटिस धन एक और बटे दो का बर्क कर देंगे तो साइटिस एक अन्टिस हो जाएगा अन्टिस में जब आप दो का भाग देंगे तो आजाएगा 19 और 19 का स्क्वाइर करें तो आजाएगे 361 इस तरह से इसका माना जाएगा 361 इस तरह से आप बता सकते हैं कि लगातार विश्रम शंख्याओं का योग साइंतिस्त अग्रह करेंगे तो 361 प्राप्त होगा किसी भी पहाडा का अगर आपको योग करना है तो आप बड़े सरढ़ंग से कर सकते हैं जैसे कोई भी पहाडा हो अगर आपको उसका योग निक्यालना है तो आप लिखेंगे 55 गुड़े पहाडा का पहाला यदि आपको 2 का पहाडा का योग करना है तो आपको करना क्या है लिखेंगे 55 गुड़े 2 तो 55 गुड़े 2 करेंगे तो आजाए कितना 110 आजाएगा इसी तरह से अगर माल लेजिए आपको 3 का एक करना है तो 55 गुड़े 3 तरह से आप किसी भी पहड़ा का योग कर सकते हैं तो आशा करता हूं कि यह वीडिय अपलों को पसंद आये होगी प्यारे दोस्तों अगर वीडियो आप लोग पसंद आये हो तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजीगा लाइक करना मत भूलीगा अपने दोस्तों में शेर जरूर कीजीगा और हमें कमेंट जरूर कीजिएगा Thank you very much धन्यवाद